Welcome students, मैं हूं तुम्हारी वैदेही मैम और मैं लेके आई हूं वन शॉट सीरीज। कौन सा new chapter, chapter number 12, biotechnology and its application. तो ये है अगला चैप्टर जो हमने 11 के बाद जो पढ़ने वाले चैप्टर 12 वो है। ये भी थोड़ा ट्रिकी चैप्टर है, मेरे साथ बने रहना है इसी चैनल पे। तो क्या ओपन करना है, बुक्स ओपन करना है, कॉपी ओपन करना है, पेन उठाना है और मेरे साथ एकदम फोकस के साथ बने रहना है। जो चैनल कौन सा है जल्दी बताओ, Magnet Brains. तो ये है वो प्लेटफॉर्म जहां पे तुमको कंटेंट मिलता है पूरा फ्री, फिर वो भले किंडरगार्टन हो या फिर ग्रेड 12th हो, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो चलो बिना ज्यादा टाइम वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं हमारी वन शॉट सीरीज। तो सबसे पहले इस टॉपिक में तुमने देखा होगा कि बायोटेक्नोलॉजी यूज कहाँ होती है। यूज तो बहुत सारी फील्ड्स में होती है, पर हम अगर बुक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो तीन फील्ड्स के बारे में उन्होंने ज्यादा फोकसली और ज्यादा डिटेल में मेंशन किया हुआ है। कौन कौन सी मैम? सबसे पहले यूज होता है एग्रीकल्चर में, दूसरा कहाँ यूज होता है मेडिसिन की फील्ड में, और तीसरा कहाँ होता है रिसर्च की फील्ड में, जहां यूज करते हैं वो डेवलप करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल। तो याद करो हमने पहले वाले चैप्टर में जो वन शॉट किया था उसमें हमने ये पढ़ लिया था कि अगर हमें कोई ट्रांसजेनिक एनिमल बनाना है तो प्रोसेस क्या हुई, पर प्रोसेस किस लेवल पे, मॉलिक्यूलर लेवल पे, जहां पे हमने डीएनए लिया था, वेक्टर लिया था, डीएनए को इसके अंदर डाला था, वेक्टर को होस्ट में डाला था, फिर होस्ट को क-, पूरा कल्टीवेट किया था, कल्चर किया था। अगर हमको कोई प्रोटीन एक्सट्रैक्ट करना है, हार्मोन एक्सट्रैक्ट करना है, एंजाइम एक्सट्रैक्ट करना है, तो फिर उसको कल्चर किया था, फिर उसका डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस की थी। कुछ कुछ याद आ रहा है? तो अब हम, हमने टेक्निक तो पढ़ ली थी कि बाबा इसी टेक्निक से जो भी ऑब्टेन करना है तरीका तो यही है। अब हम ये पढ़ने वाले हैं कि ये अप्लाई कहाँ कहाँ होता है। तो वैसे ही बताया तीन फील्ड है, agriculture, medicine and transgenic animal. ठीक है, तो एग्रीकल्चर में भी बेसिकली वो कहाँ यूज हो रहा है, ज्यादा फोकस कहाँ पे है, एग्रोकेमिकल पे। अब देखो एग्रोकेमिकल का मतलब क्या हुआ मैम, एग्रो मतलब एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर में जो केमिकल यूज हो रहे हैं उसको हम क्या बोलेंगे, एग्रोकेमिकल। अब खुद सोच के बताओ, जब तुम फार्मर के पास जाते हो या तुम जब किसी ट्रेन से जाते हो तो तुमको कुछ वो स्प्रे करते हुए दिखते होंगे खेते, अ, खेती पे, राइट? तो क्या कर रहे हैं वो स्प्रे? कुछ और नहीं बल्कि वही पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, अ, फ्यूमिसाइड्स, जो जो सब साइड साइड साइड्स यूज कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि प्लांट्स में क्या लग जाते हैं, कीड़े, मतलब पेस्ट, और उन्हीं को तो रिमूव करना है, करेक्ट? या फिर प्लांट के आसपास कुछ एक्स्ट्रा वीड उग जाती है जिनको रिमूव करना है, तो उनके लिए हम अलग-अलग क्या यूज करते हैं, केमिकल्स। तो देखो एग्रोकेमिकल में क्या आएगा? फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स। अब बोलोगे मैम पर ये ज्यादा यूज करेंगे तो हमारी हेल्थ भी तो डैमेज होगी, बिल्कुल सही, इसलिए क्या निकाला, चलो अल्टरनेटिव ऑप्शन निकालते हैं। हम क्या करते हैं, एट द एंड हमारा मोटो क्या है, प्लांट को बचाना। हमने या तो बाहर से केमिकल डाल दिया एग्रोकेमिकल्स के फॉर्म में, या फिर चलो बोलोगे मैम ऑर्गेनिक फार्मिंग भी तो है, करेक्ट, ऑर्गेनिक फार्मिंग है एकदम बिना कोई केमिकल्स के। पर सपोज करो ऑर्गेनिक फार्मिंग में भी तुम्हारा आउटपुट कम आ रहा है और अगर तुम एग्रोकेमिकल्स यूज कर रहे हो तो वो हार्मफुल है ह्यूमन के लिए। क्यों? याद करो एक टर्म है टेंथ में पढ़ा था, बायो मैग्निफिकेशन, तो वो चीज हो रही है। अब बोलोगे मैम इन दोनों को अवॉइड कैसा किया जाए, एक काम करते हैं हम प्लांट ही ऐसा डेवलप कर लेते हैं जिसपे कीड़े ही ना लगे। अब ऐसे कैसे पॉसिबल है मैम? अरे प्लांट का ही जेनेटिक मटेरियल में कुछ चेंजेस लेके आ जाओ कि जब कोई इंसेक्ट या पेस्ट उसको खाए वो खा के ही मर जाए। अब बोलोगे मैम जब पेस्ट मर जाएगा तो हम भी तो उस प्लांट को खाएंगे, हमको भी तो कुछ ना कुछ होगा। नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जिस हिसाब से हमने वो डीएनए चेंज किया है उस पर्टिकुलर प्लांट का, तो वो सिर्फ किसको अफेक्ट करेगा? इंसेक्ट्स को या उसके पेस्ट को, ठीक, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसी को हमने क्या बोला? जीएमओ। तो GMO stands for genetically modified crop. तो ये है तुम्हारा सेक्शन ए का question, give the abbreviation of GMO. तो सबसे पहले क्या लिख के आओगे? Genetically modified crop. अब जीएमओ को ही डेवलप करने की दो टेक्निक्स तुमको पढ़नी है इन डिटेल, जिसपे बहुत सॉलिड क्वेश्चंस बनते हैं। पहला है बीटी। बीटी मतलब क्या? बीटी मतलब बैसिलस थुरिनजेनेसिस, मतलब बीटी कॉटन तुमने सुना होगा, BT cotton, BT brinjal, BT potato, BT tomato. तो ये सब बीटी क्या है मैम? बस दो मिनट रुक जाओ, अभी स्टार्ट ही करूंगी एक्सप्लेनेशन। उसके बाद जो दूसरी टेक्निक है जिसपे थोड़े ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं वो है तुम्हारी आरएनएआई टेक्निक, ठीक है। तो हम एक एक करके पढ़ेंगे। अब देखो दूसरा जो तुम्हारे मेडिसिन फील्ड में है, तो मेडिसिन में हम क्या देखो, अब कोई ना कोई, अब मेडिसिन मतलब क्या, कोई ना कोई बीमारी हो रही होगी तभी तो कुछ गड़बड़ हो रही होगी। तो बीमारी किस वजह से हो रही है? हो सकता है जो चीज बननी चाहिए वो ढंग से बन नहीं रही, या वो पहले से ही इनबिल्ट डिफेक्टिव है। तो क्या करोगे, अगर कोई चीज डिफेक्टिव है तो डिफेक्टिव चीज को निकालो, सही वाली चीज डाल दो। तो इसी को क्या बोलोगे? कुछ और नहीं बाबा, जीन थेरेपी बोलोगे। और अगर सपोज करो पहले से कोई ऑर्गन है जो ढंग से एंजाइम या प्रोटीन बना नहीं पा रहा है, तो तुमने क्या किया, जो कुछ गड़बड़ आ रही है तो बाहर से आर्टिफिशियली बनाया हुआ एंजाइम, हार्मोन, प्रोटीन इंजेक्ट कर दिया बॉडी के अंदर। अब बोलोगे मैम ये पहले भी तो करते थे। हाँ करते थे, पर पहले के में और अब में बहुत बड़ा अंतर है। पहले हम दूसरे एनिमल्स का यूज करते थे, ठीक है, तो उससे होता क्या था, एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती थी, क्योंकि हर पर्सन टू पर्सन की इम्यूनिटी कैसे रिस्पॉन्स करेगी वो पूरा कंप्लीट डिफरेंट सिनेरियो ही है। पर हमने क्या किया, वही जीन यूज किया जो ह्यूमन के डीएनए में है और उसी को कल्चर करके लैब में क्या किया, बनाया प्रोडक्ट, डाउनस्ट्रीम प्रोसेस करके इंजेक्ट कर दिया, तो लो बन गया तुम्हारा इंसुलिन।
आखिरी क्या है? मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। मतलब एट द एंड जब कोई बीमारी का हमें पता करना है सिम्टम्स आने के पहले, या हमको लग रहा है कि नहीं ये इनहेरिटेड प्रॉब्लम हो सकती है, तुम अलग-अलग टेस्ट कराते हो कि नहीं, तो ये टेस्ट भी किसके अंडर आएंगे? मेडिसिन के अंदर, ठीक। और आखिरी वाला रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू से हम क्या बनाते हैं? ट्रांसजेनिक एनिमल। तो चलो एक एक करके स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो टॉपिक तुमको पढ़ना है, पढ़ने से पहले बोलोगे मैम जीएमओ क्या है? वापस जीएमओ क्या मतलब होता है? Genetically modified organism. तो बोलोगे मैम फुल फॉर्म तो पता चल गया, पर कर क्यों रहे हैं हम इतनी मेहनत? तो देखो, made crop more tolerant to abiotic stress. सोचो, अब इसका मतलब बता रही हूँ। सोचो कोई प्लांट है, ठीक है, वो अंदर से उसकी इतनी स्ट्रेंथ नहीं है, मतलब सूखा आया सबसे पहले मर गया, बाढ़ आ गई ज्यादा पानी हो गया मर गया, ठीक है, टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा हो गया मर गया, पर वो प्लांट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने क्या किया, उसके डीएनए में कैसा चेंज लाया कि वो जितने भी एबायोटिक स्ट्रेस हैं, नॉन लिविंग फैक्टर के कारण जो उसके ऊपर स्ट्रेस पड़ रहे हैं, टेम्परेचर हो, लाइट हो, हैवी रेनफॉल हो, नो रेनफॉल हो, तो वो क्या कर सके, उस सब चीज़ों को झेल सके, उसकी कैपेसिटी बढ़ सके, रेजिस्टेंट पावर बढ़ सके। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, more tolerant to abiotic stresses. दूसरा, reduce reliance on chemical pesticide at the end. कितना केमिकल डालोगे, क्या होगा जल्दी बताओ, अभी बताया था बायो मैग्निफिकेशन, तो वो चीज रोकनी है तो बाहर से केमिकल डालना बंद करो। तो दूसरा तरीका मैम क्या हुआ, या तो खाद गोबर डालो, पर मैम उसको ऑर्गेनिक फार्मिंग बोलते हैं, मैम उससे भी काम नहीं हो रहा, सपोज करो कुछ स्पीशीज में, तो क्या करें मैम, तो क्या करोगे, हमने प्लांट को अंदर से ही उसके डीएनए में मॉडिफाई करके क्या कर लिया, उसको पेस्ट रेजिस्टेंट बना लिया, ठीक है, तो वही लिखा है पेस्ट रेजिस्टेंट। तीसरा, help to reduce post harvest loss. अब पोस्ट हार्वेस्ट मतलब क्या होता है, हार्वेस्ट मतलब पूरा अच्छे से हमारा गेहूं पक गया, गेहूं एग्जांपल ले रही हूं, पक गया, अब आपने काटा और उसको स्टोरेज में डाल दिया। वापस स्टोरेज में डालने के बाद जरा सा कहीं से पानी लग गया या उसकी जो लाइफ है, शेल्फ लाइफ है, वो छोटी थी, तो अब अगर हमने स्टोर किया और सपोज करो मार्केट में जाते जाते एक महीना लग गया मेन मार्केट में कटने के बाद, तो उतने में हमारा आधा जो प्रोडक्शन है वो हो गया खराब। तो नुकसान किसको हुआ, फार्मर को। तो ये नुकसान ना हो तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसकी शेल्फ लाइफ को इंक्रीज करना पड़ेगा। देखा होगा तुमने आजकल सुना होगा हाइब्रिड टमाटर आते हैं, तो हाइब्रिड टमाटर और देसी टमाटर में सिर्फ एक ही बड़ा अंतर है, ये अंतर है कि जो देसी टमाटर होते हैं ना वो बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी शेल्फ लाइफ छोटी होती है। और वही जो हाइब्रिड टमाटर आते हैं, देखो लाल लाल दिखेंगे, पर जब तुमको छू के देखोगे तो तुम्हें हार्ड लगेगा, और वही अगर तुम देसी टमाटर उठाओगे तो जैसे छूओगे एकदम स्क्विशी स्क्विशी लगेंगे, स्क्विशी स्क्विशी मतलब दब जाएंगे और खराब भी जल्दी हो जाएंगे। तो हमने क्या किया, हमने उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए उसके डीएनए में क्या किया, कुछ चेंजेस लेके आ गए, ठीक। Increase efficiency of mineral usage by plants, this prevent early exhaustion of fertility of soil. Suppose करो कोई प्लांट लगा हुआ है उसके अंदर उसको वो उसको ग्रो करने के लिए, मैच्योर होने के लिए, डेवलप होने के लिए मिनरल्स चाहिए। अब ये प्लांट एकदम खींच रहा है, सारे मिनरल्स खींचते जा रहा है, खींचते जा रहा है। तो मिनरल्स थे कहाँ? सॉइल में ना। तो अगर ये प्लांट हम लगाएंगे तो सॉइल की फर्टिलिटी, सॉइल का मिनरल कंटेंट क्या हो जाएगा, बहुत जल्दी खत्म होते जाएगा। तो हमने ऐसा प्लांट बनाया कि वो क्या कर रहा है, कोई अल्टरनेटिव मेथड ढूंढ रहा है, या तो न्यूट्रिएंट को कंपनसेट करने के लिए, या फिर उसने क्या किया, ये जितना उसके अंदर मिनरल आया है या पहले से प्रेजेंट है या जितना मिल रहा है उसी में उसका काम चल रहा है, ठीक है। तो हमने क्या किया, उसका मिनरल नीड बोलो या एफिशिएंसी बोलो, उसको क्या कर दी, इंक्रीज कर दी, ठीक है, बाय प्लांट्स। उसके बाद enhance nutritional value of food, example golden rice, जिसमें विटामिन ए एनरिच राइस रहता है। तो देखो तुमने गोल्डन राइस सुना होगा, है ना, तो क्या है, ब्राउन राइस सुना था बोलोगे मैम, व्हाइट राइस सुना था, गोल्डन राइस, हाँ। तो हमने क्या किया, हम चाहते हैं कि अब जो इंसान खा रहा है, सपोज नेचुरली उसके अंदर कोई भी fruits, vegetable, cereal, pulses, naturally कोई विटामिन नहीं मिल रहा था पहले से, तो हमने क्या किया, वो विटामिन एट द एंड क्या है, हर चीज किस चीज की बनी है, वही जो जीनोटाइप में लिखा होगा। अब सपोज करो किसी प्लांट के पास पहले से जीनोटाइप में लिखा नहीं था, तो हमने क्या किया, किसी और का जीनोटाइप कट किया, इस प्लांट के डीएनए में डाल दिया। अब क्या होगा, वो जीनोटाइप का क्या एक्सप्रेशन स्टार्ट होगा, फिनोटिपिक एक्सप्रेशन स्टार्ट होगा। तो उस प्लांट के अंदर भी वही सारी वैल्यूज आ जाएंगी। तो ये चीज हम किस चीज के लिए यूज करें, न्यूट्रिशनल वैल्यू के लिए। सिमिलरली तुमने ऐसा सुना होगा कि बनाना, बनाना में बहुत ज्यादा ग्लूकोज होता है, करेक्ट, मोर स्पेसिफिकली सुक्रोज होता है। अब बोलोगे मैम फिर डायबिटिक पेशेंट तो बेचारे खा ही नहीं सकते, करेक्ट, पर एक नया टाइप का बनाना बना है, तुमने शायद सुना होगा, न्यूज में बहुत आया था, जो एक डायबिटिक पेशेंट भी खा सकते हैं। मतलब क्या हुआ मैम, मतलब उसके अंदर जो स्वीटनेस है वो डली हुई है स्टीविया प्लांट की। सोचो स्टीविया क्या होता है, जो लोगों को डायबिटीज होता है उनके लिए जो हम शुगर फ्री नहीं खाते, वापस ऐड नहीं कर रही हूँ, पर शुगर फ्री पता है किस चीज का बनता है, एक प्लांट के पत्तों से बनता है, उस प्लांट का नाम होता है स्टीविया। बस उसी का उठाते, उसी को पाउडर क्रश करते, एक येलो कलर की डब्बी में भर देते और ऐड करने लगते। तो बाबा जब यही चीज अगर हमको बनाना के अंदर इसके केमिकल्स, इसके न्यूट्रिएंट वैल्यू के साथ बनाना के अंदर की स्वीटनेस स्टीविया की वजह से रही, तो वो बेसिकली कैसा बनाना हो जाएगा, डायबिटिक पेशेंट के लिए बनाना हो जाएगा। मतलब जितना खाना है उतना खाओ, शुगर से कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो देखो क्या किया तुमने, मॉडिफाई कर दिया। इतना आया समझ में? तो अब इसका स्क्रीनशॉट क्यों लेना है मैम, क्योंकि वापस ये आ सकता है सेक्शन बी में, थ्री मार्क क्वेश्चन में, पूरा का पूरा नहीं आएगा, वन एंड हाफ मार्क का पूछेंगे, इसके साथ कुछ और कंबाइन करके क्वेश्चन पूछेंगे, ठीक है। तो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो। चलो अगली स्लाइड पे मूव करते हैं।
तो अब एक एक करके पढ़ेंगे। अगर याद होगा तुमने जीएमओ में हमने पहली स्लाइड में पढ़ा था बीटी और दूसरा लिखा था आरएनएआई। तो हम स्टार्ट करेंगे पहले बीटी से। तो बीटी का फुल फॉर्म क्या हुआ मैम? देखो जरा, बीटी किससे, ये वर्ड किससे लिया गया है? ये वर्ड लिया गया है एक बैक्टीरिया से, ठीक है। तो बैक्टीरिया का नाम क्या है? बैसिलस थुरिंजिएंसिस। अब बोलोगे मैम बैक्टीरिया से क्यों लिया है? समझो बात को। ये जो बैक्टीरिया है, इस बैक्टीरिया का जो डीएनए है, वापस ये बैक्टीरिया है तुम्हारा, बैक्टीरिया के क्या है? एक प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। तो इसके अंदर न्यूक्लियस हो गया क्या? नहीं। क्या होगा? न्यूक्लियोइड। न्यूक्लियोइड मतलब क्या मैम? उसका डीएनए। तो उस डीएनए के अंदर एक पर्टिकुलर जीन मिलता है जो क्या प्रोड्यूस करता है? जहर। बिल्कुल सही सुना, जहर नहीं बाबा, जहर बोलो या टॉक्सिन बोलो। अब ये जो टॉक्सिन है, अगर ये टॉक्सिन एनिमल्स या जो पेस्ट खा ले तो होता क्या है, उनको हार्म हो जाता है। किनको? पेस्ट को। अपन को नहीं हार्म करवाना। हमारा मोटो क्या है कि हमारा प्लांट जिंदा रहे और उसके ऊपर जो कीड़े बैठ रहे हैं वो कीड़े जैसे तैसे मर जाए। तो हमने क्या किया, एक टॉक्सिन निकाला, हमने ये स्टडी किया कि ये जो टॉक्सिन बैक्टीरिया प्रोड्यूस करता है तो ये टॉक्सिन किसको डैमेज करता है? उस पर्टिकुलर पेस्ट को डैमेज करता है, कीड़ों को डैमेज करता है, ठीक है। अब ये तो हमारी काम की चीज हो गई। तो हमने क्या किया, इसमें से वो टॉक्सिन बनाने वाला जीन कट किया, किसके अंदर डाला, जो भी प्लांट को तुम चाहते हो बचाना, जैसे हो गया तुम्हारा कॉटन, ब्रिंजल, पोटैटो, टोमेटो, उसके अंदर इनकॉर्पोरेट कर दिया। अब क्या होगा, अब वो प्लांट इनएक्टिव फॉर्म में प्रोड्यूस करेगा वो टॉक्सिन, और जैसे ही इंसेक्ट आके उसको खाएगा, ये इनएक्टिव फॉर्म उसकी बॉडी में जाके हो जाएगा एक्टिवेट। बताऊंगी कैसे एक्टिवेट हो रहा है। और एक्टिवेट होके क्या करेगा, उस पेस्ट को मार डालेगा। अब बोलोगे क्वेश्चन, मैम जब वो उसको मार सकता है तो हम में भी तो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा? नहीं, वो, वो टॉक्सिन कैसा है, एकदम पेस्ट स्पेसिफिक है, मतलब जिस पेस्ट को डिजाइन करके वो बनाया गया है सिर्फ वो उसको ही मारेगा, बाकी किसी को कोई डैमेज नहीं करेगा, ठीक। तो चलो पढ़ते हैं। तो बीटी स्टैंड्स फॉर व्हाट, ये आता है क्वेश्चन, बैसिलस थुरिंजिएंसिस क्या प्रोड्यूस करता है? टॉक्सिन। किसके, किससे ऑब्टेन किया हमने? बैक्टीरिया से ऑब्टेन किया। तो हमने क्या किया, बीटी जीन का क्या की, क्लोनिंग की। सारे टर्म्स याद रखना है। अब कैसे काम करता है, Bacillus thuringiensis produce protein that kill certain insects such as lepidopterans. अब देखो यहां से रुकने के बाद मैं थोड़ा सा लेती हूं, तो एक्सप्लेन करती हूँ। याद करो टॉक्सिन मतलब पॉइजन, पॉइजन मतलब क्या होता है, हर टॉक्सिन या हर पॉइजन एट द एंड क्या होता है, प्रोटीन होता है। तो जब बताओ, अगर मैं बोल रही हूँ तुम्हारा टॉक्सिन जो है वो एक प्रोटीन है, और प्रोटीन कहाँ से बनता है, कौन से प्रोसेस के थ्रू, ट्रांसलेशन। सब टर्म वन का पूछ रही हूँ। तो ट्रांसलेशन का बनेगा मतलब मैम इसके लिए आरएनए चाहिए, बिल्कुल सही।
और आरएनए किससे बनता है? डीएनए से। डीएनए के अंदर कोई भी चीज किस फॉर्म में लिखी रहती है? जीन के फॉर्म में। कुछ आया समझ में? इसलिए यहाँ पे बीटी जीन क्यों लिखा है? क्योंकि हमको क्या बनाना है? एक टॉक्सिन बनाना है। टॉक्सिन क्या है? प्रोटीन है। प्रोटीन किससे कोड होता है? जीन से कोड होता है। कैसे कोड होता है? पहले डीएनए का बनता है आरएनए। कहाँ बनता है? न्यूक्लियस के अंदर। किस प्रोसेस के थ्रू? ट्रांसक्रिप्शन। फिर वही आरएनए, मोर स्पेसिफिकली एमआरएनए, कहाँ ट्रैवल करके जाता है? न्यूक्लियस के बाहर। और बाहर क्या होता है? ट्रांसलेशन। और क्या बन जाता है वो फिर? प्रोटीन। ठीक, तो ये किस किस कैटेगरी के पेस्ट को मारता है, ये इंपॉर्टेंट है, तो स्टार मार्क करो, बुक में अंडरलाइन भी करो। तो लेपिडोप्टेरन्स क्या है? वो ऐसी वर्म्स है जो किस के ऊपर अटैक करती है? तंबाकू के प्लांट पे, टोबैको बड वॉर्म्स, ठीक है, एंड आर्मी वॉर्म्स। दूसरा क्लियोप्टेरा है ना, तो क्लियोप्टेरा क्लियोप्टेरन्स किसको, कौन सी इसमें आती है? बीटल्स में आती हैं। और फिर डायप्टेरन्स, जिसमें कौन आता है? यही डायप्टेरन कैटेगरी वाला, मक्खी, मच्छर, ठीक। तो अगर हमने कोई बीटी वाला कर रहे हैं तो वो किन, बेसिकली किन कैटेगरी के पेस्ट के लिए है? तुम्हारे लेपिडोप्टेरन्स, क्लियोप्टेरन्स एंड डायप्टेरन्स, ठीक। ये आ सकता है क्वेश्चन, पर सबसे पहले अगर कुछ याद करना है तो ये याद करना है, ये याद करना है, और जो आगे पढ़ाऊंगी वो याद करना है। फिर बोलोगे मैम इसका क्या यूज करेंगे? ये तुम लिखोगे, यूज करोगे अपने सब्जेक्टिव आंसर की वैल्यू बढ़ाने के लिए, ठीक है। चलो, तो बीटी टॉक्सिन इनएक्टिव प्रोटोटॉक्सिन, यही पॉइंट बता रही थी कि जो बीटी टॉक्सिन है वो प्लांट के अंदर है, प्लांट प्रोड्यूस कर रहा है, पर प्लांट को क्यों डैमेज नहीं हो रहा है? क्योंकि प्लांट के अंदर जब वो प्रोड्यूस हो रहा है वो इनएक्टिव फॉर्म में है, मतलब एक्टिव नहीं है, तो प्लांट को तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ेगा। पर जैसे ही पेस्ट ने उस प्लांट को खाया तो क्या हुआ? प्लांट के अंदर वो घूम रहा है इनएक्टिव फॉर्म में। अब वो इनएक्टिव फॉर्म में गया किसके अंदर? पेस्ट के अंदर। पेस्ट के डाइजेस्टिव सिस्टम में, डाइजेस्टिव सिस्टम में आता है गट, गट में होता है alkaline medium, highly basic medium, और हाईली बेसिक मीडियम के प्रेजेंस में वो टॉक्सिन जो क्या था, प्रोटोटॉक्सिन, अब कैसे बन जाएगा? एक्टिव बन जाएगा। और एक्टिव बन के क्या करेगा? उस इंसेक्ट की गट पे अटैच कर लेगा, पोर बनाएगा, पोर मतलब गड्ढे, स्वेलिंग करेगा और सेल्स को बर्स्ट कर देगा। रिजल्ट क्या होगा उस इंसेक्ट का? इंटरनल ब्लीडिंग, अंदर का पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम हो चुका है बर्बाद। अब वो खाएगा भी तो भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि अंदर तो भैया बम फूट चुका है। किसकी वजह से फूटा है वो बम? क्योंकि पोर्स हुए थे।
सेल की स्वेलिंग हुई थी, बर्स्ट हो गया था। क्यों? क्योंकि जो टॉक्सिन था वो एक्टिवेट हो गया। किसके कारण? अल्कलाइन पीएच के कारण। कैसे? क्योंकि जब प्लांट में था वो इनएक्टिव फॉर्म में, क्या बोलते हैं उसको? प्रोटोटॉक्सिन। तो देखो इसी पैटर्न में याद करो, यही सब कुछ लिख के आना है, ठीक। चलो अगली स्लाइड पे मूव करते हैं। तो टॉक्सिन क्या करता है? वापस वही एपिथेलियल के साथ क्या करता है? बाइंड करता है। क्या क्रिएट करता है? पोर्स क्रिएट करता है। अब यहाँ पे तुम्हें कुछ टॉक्सिन्स के नाम याद रखने हैं, मोर स्पेसिफिकली उनके जीन्स के नाम याद रखने हैं। तो जो टॉक्सिन है ना उसको हम क्राई, जो क्रिस्टलाइन फॉर्म में रहता है उसको हम क्राई प्रोटीन बोलते हैं, सी आर वाई, रोने वाला क्राई है ना, मतलब हमको नहीं रुलाता, इंसेक्ट को रुलाता है, तो क्राई प्रोटीन बोलते हैं। तो इसके तीन जीन्स है जो तुमको याद रखने हैं। पहला वाला है C R Y one A C, ये नाम्स है तुमको याद रखने हैं, फटाफट याद रखोगे, एक भी नाम याद रखोगे तो देखो डायरेक्ट कोई नहीं पूछने वाला ये, पर अपने आंसर की वैल्यू को बढ़ाने के लिए हम सब यूज करेंगे। दूसरा C R I, uh, two A B, अब ये दोनों किस चीज के लिए यूज होते हैं? बॉलवॉर्म के लिए यूज होते हैं, ठीक है। उसके बाद और जो आखिरी वाला है C R I one A B, वो किसके लिए यूज होते हैं? कॉर्न बोरर्स के लिए यूज होते हैं। ये दोनों बॉलवॉर्म और कॉर्न बोरर्स क्या है? वर्म्स या पेस्ट के नाम है, ठीक है। अब देखो ये डायग्राम तुम्हारे एनसीईआरटी का ही है, देखो जरा ये क्या है तुम्हारा कॉटन का प्लांट, क्या हो गया, पूरा पेस्ट खा गया, उसने क्या क्रिएट कर दिया, पोर क्रिएट कर दिया और अंदर जाके बैठ के मल्टीप्लाई हो रहा है। एट द एंड हमारा कॉटन तो खराब हो गया, पर इसी जगह, इसी की जगह अगर हमारा कॉटन कैसे होता, बीटी वाला, तो जैसे ही प्लांट, प्लांट को पेस्ट खाता, पेस्ट ही मर जाता है ना, प्लांट को कुछ होता नहीं। और उसके अलावा हमको उस प्लांट को कोई इंसेक्टिसाइड, फर्टिलाइजर, वीडीसाइड, पेस्टिसाइड कुछ नहीं देना पड़ता। तो देखो cotton boll destroyed by bollworm, तो कौन सी अब याद रखना, बॉलवॉर्म मतलब क्या है, तुम्हारे कॉटन प्लांट के लिए है, ठीक है। उसके बाद a fully matured cotton bollworm, तो ये ऐसा होना चाहिए था, पर बेचारा ये एक बर्ड था, ये फ्लावर था, पर अनफॉर्चुनेटली ए और बी को दोनों को क्या कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, ठीक है। चलो अगली स्लाइड पे मूव करते हैं। तो ये थी पहली टेक्निक। दूसरी टेक्निक क्या है, R N A I technique. अब बोलोगे ma'am R N A, R N A तक तो समझ में आ गया, आई क्या है? आई का फुल फॉर्म होता है इंटरफेरेंस, मतलब बीच बीच में करना। तो किसने बीच बीच में किया मैम? अरे जो आई के पहले लिखा है आर एन ए, उसी ने बीच बीच में किया। तो समझते हैं सबसे पहले तो ये किस, ये टेक्निक किसके अगेंस्ट हम यूज कर रहे हैं, एक नेमेटोड के अगेंस्ट। वापस क्या है नेमेटोड, एक पेस्ट है, ठीक है। अब क्या है ये, अ, नेमेटोड का नाम, मेलेडोजेनी इनकॉग्निटो। अब ये वर्म का नाम है जो क्या कर रहा है, तुम्हारे टोबैको प्लांट को डैमेज कर रहा है। कैसे डैमेज कर रहा है, टोबैको प्लांट के रूट्स में देखो दिख रहा है तुम्हें ऐसे कुछ कुछ ट्यूमर्स जैसे फॉर्म हो रहे हैं। अब अल्टीमेटली जब ऐसे ट्यूमर्स जैसे फॉर्म हो जाते हैं रूट्स में, तो उसकी जो, वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी है, एफिशिएंसी, वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। जब किसी भी प्लांट की वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी या एफिशिएंसी कम हो जाएगी तो उसकी ग्रोथ, उसके ऊपर का शूट का क्या होगा, ग्रोथ भी कम हो जाएगी। फिर क्या होगा, प्रोडक्टिविटी भी कम हो जाएगी और जितना हमने सोचा था कि हम उतना प्लांट कल्टीवेट करेंगे उतना कल्टीवेट नहीं हो पाएगा। ठीक, तो ये कैसा है, ये वो नेमेटोड है, वो वर्म है जो तुम्हारे किसको डैमेज कर रहा है, टोबैको प्लांट को। कैसे डैमेज कर रहा है, रूट्स में नोड्यूल्स बना के, ट्यूमर टाइप फॉर्म करके। तो उससे क्या डैमेज हो रहा है, तुम्हारे टोबैको प्लांट की प्रोडक्टिविटी। ठीक, उसके बाद नेमेटोड का नाम याद रखना है। उसके बाद अब बोलोगे ये किस लेवल पे जाके लड़ाई कर रहा है, पहले वाले में क्या था, केमिकल प्रोड्यूस हो रहा था, टॉक्सिन प्रोड्यूस हो रहा था। कौन सा तुम्हारा हुआ, क्राई प्रोटीन से जो प्रोड्यूस हो रहा है वो टॉक्सिन, ठीक है, जो बीटी, बीटी से मतलब बैसिलस थुरिंजिएंसिस से लिया हुआ है। डैमेज किसको कर रहा था, तुम्हारे पेस्ट में, उसके डाइजेस्टिव सिस्टम के गट की एपिथेलियल लेयर को बर्बाद करके। पर अब ये क्या करेगा, ये सेलुलर लेवल पे जाके लड़ेगा। अब बोलोगे मैम सेलुलर लेवल मतलब क्या, मतलब अभी तक पहले वाला जो बीटी है वो एक टिश्यू को डैमेज कर रहा था, पर ये पता है आरएनएआई टेक्निक क्या है, सेल के मतलब किसके, नेमेटोड के जो सेल है, सेल के अंदर घुस के उसके मेटाबॉलिज्म की क्या उड़ा देगा, धज्जियां उड़ा देगा। ठीक है, उसके सेलुलर मेटाबॉलिज्म की बैंड बजा देगा। तो बेचारा जब सेल ही ढंग से काम नहीं करेगा तो नेमेटोड क्या ऐसे ही जिंदा रहेगा क्या, नहीं, वो मर जाएगा। तो यही अब सेलुलर मेटाबॉलिज्म किस तरीके से बर्बाद करेगा, बाय आरएनएआई टेक्निक या आरएनएआई इंटरफेरेंस। अब समझते हैं आरएनएआई इंटरफेरेंस है क्या। बेसिकली इसमें हमको क्या करना है, साइलेंसिंग करनी है of mRNA due to complementary D DS RNA. अब समझो बात को, क्या बोल रही हूँ। सपोज करो ये सेल है किसका, नेमेटोड का, अंदर न्यूक्लियस है किसका, नेमेटोड का। इतना आया समझ में। अब सपोज करो कोई एक इंपॉर्टेंट प्रोटीन है जो हमेशा बनता है उस नेमेटोड के सेल के अंदर, उस सेल को जिंदा रखने के लिए, तो वो प्रोटीन काम का है। वापस प्रोटीन कैसे बनता है, ट्रांसलेशन से। कब बनेगा, जब बाहर कौन आएगा, एमआरएनए। ठीक है, अब ये जो एमआरएनए वो कैसे बना मैम, ट्रांसक्रिप्शन से बना। कब आया था, जब वो न्यूक्लियस से बाहर साइटोप्लाज्म में आया था। यहाँ कौन सी स्टेप के थ्रू बना था, ट्रांसक्रिप्शन, क्योंकि यहाँ पे एमआरएनए का क्या बनेगा, प्रोटीन बनेगा। ठीक है, और यहाँ से आरएनए का डीएनए सॉरी डीएनए का आरएनए बनेगा और डीएनए अंदर पड़ा हुआ है। अब हमने क्या किया, ये जो एमआरएनए है उसको हमने ट्रांसलेट ही नहीं होने दिया, मतलब वो पूरा तैयार हो गया, उसने बोला ये प्रोटीन भैया इस सेल को जिंदा रखने के लिए इंपॉर्टेंट है, चलो एमआरएनए से कन्वर्ट होते हैं खुद किस में, प्रोटीन में। पर हमने क्या किया, एक ऐसा कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्टैंडर्ड आरएनए लेके आ गए जो इस एनिमल के नेमेटोड के सेल के अंदर घुसा और ये जो प्रोसेस होने वाली थी, कौन सी, ट्रांसलेशन की, वो रुक गई। क्यों रुक गई? क्योंकि वो जाके इसी एमआरएनए पे क्या हो गया, अटैच हो गया और पकड़ लिया उस एमआरएनए को और बोला नहीं अब तो मैं तुमको छोड़ूँगा ही नहीं। जब तुमको छोड़ूँगा ही नहीं, तुमको होल्ड करके रखूँगा। क्यों? क्योंकि मैं तुम्हारा कॉम्प्लीमेंट्री हूं, मैंने तुम्हारे साथ बॉन्ड बना लिए। तो भैया अब तुम अकेले रहोगे नहीं, जब अकेले रहोगे नहीं तो सिंथेसाइज नहीं हो गई, ट्रांसलेशन वाली प्रोसेस ही नहीं होगी। जब ट्रांसलेशन वाली प्रोसेस ही नहीं होगी तो प्रोटीन ही नहीं बनेगा, और जब तुम्हारे सेल में वो प्रोटीन ही नहीं बनेगा, वो ऐसा प्रोटीन था जो तुम्हारे सेल्स को जिंदा रखने के लिए इंपॉर्टेंट था, तो सेल क्या होने लगेंगे, मरने लगेंगे, और अनफॉर्चुनेटली वो नेमेटोड भी क्या हो जाएगा, मर जाएगा। कुछ आया समझ में? तो आरएनए क्या है? तुमने देखो इंटरफेयर किया ना, किसको इंटरफेयर किया? आरएनए को। किसके द्वारा इंटरफेयर किया? एक आरएनए ही लाके। कैसा था वो आरएनए? कॉम्प्लीमेंट्री था, वो आके इससे चिपक गया, तो उसका ट्रांसलेशन वाली प्रोसेस हो नहीं पाई, और हुआ क्या, सेल मेटाबॉलिज्म गड़बड़ा गया, सेल मर गया। तो देखो अगली, अगली वाली इसमें देखते हैं क्या हो रहा है। Complementary RNA could be of virus RNA और ट्रांसपोजोम, ये पॉइंट है इंपॉर्टेंट, स्टार मार्क करो। तो बेसिकली जो हम नेमेटोड के आरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए ला रहे हैं वो दो तरीके से ला सकते हैं। पहला वाला या तो एक वो वायरस का हो, याद करो वायरस किस चीज का बना रहता है, एक प्रोटीन कोट और अंदर क्या रहेगा, आरएनए। अब तुमने इस वायरस का ओरिजिनल वाला आरएनए निकाल दिया और हमारा जो हमने लैब में बनाया हुआ उसके अकॉर्डिंग नेमेटोड के जो सेल है, सेल के अंदर जो डीएनए है, डीएनए के अंदर जो वो कोड करेगा एक पर्टिकुलर जीन के लिए, जीन कोड करेगा आरएनए के लिए, आरएनए का कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए यहां बना के इस वायरस के अंदर फिट कर दिया। मतलब ये था तुम्हारा वायरस, वायरल का जो वायरसिंग डिजीज कॉजिंग आरएनए था उसको हटा दिया, और जो तुम्हारा नेमेटोड है, जो कीड़ा है, उसका जो सेल है, सेल के अंदर जो डीएनए है, डीएनए जो तुम्हारा आरएनए बनाता, वो आरएनए जब बाहर आता तो उस आरएनए के कॉम्प्लीमेंट्री तुमने क्या बना डाला, अपना आरएनए लैब में सिंथेसाइज कर लिया, और वो किसमें फिट कर दिया, एक वायरस के अंदर। अब जब इस वायरस या बैक्टीरियोफाज को इन सेल पे छोड़ोगे, हमला करवाओगे, तो ये आरएनए क्या बोलेगा, जैसे ही सेल के अंदर घुसेगा वो जाके इसी आरएनए के साथ क्या कर जाएगा, चिपक जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा, और उसका प्रोसेस जो हो रहा था, जो इंपॉर्टेंट था उसको जिंदा रहने के लिए, वो हो जाएगा बंद। ठीक, या फिर कैसे यूज किया, कोई जंपिंग एलिमेंट्स जिनका नाम क्या है, ट्रांसपोजोम। ट्रांसपोजोम मतलब एक ऐसे डीएनए या आरएनए के पीसेस होते हैं जो क्या रहते हैं, मोबाइल रहते हैं, मतलब यहाँ वहां घूम सकते हैं, और जो भी दिखा खाली है, है ना, सिंगल स्टैंडर्ड है, उसके साथ जाके क्या हो जाएँगे, अटैच हो जाएँगे। तो वो भी तो भैया इंटरफेयर ही कर रहे हैं। तो दो हम कैसे कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए कैसे यूज कर रहे हैं, बाय यूजिंग वायरस आरएनए या फिर ट्रांसपोजोम। दूसरा, gene introduce in host plant which produce sense and antisense RNA.
अब जो जीन है होस्ट प्लांट के अंदर प्रोड्यूस हो रहे हैं, इतना हमने मेहनत करके जो आरएनएआई टेक्निक बनाई, वो दो टाइप के डीएनए प्रोड्यूस करते हैं, सेंस वाले और एंटी सेंस वाले। ये सब कुछ तुम्हारा कुछ कुछ अगर याद आ रहा होगा, हमने पढ़ा था टर्म टू में, है ना, टर्म वन में तुमने पहले पढ़ा हुआ है, वही सारा टेक्निक्स, वही सारे वर्ड्स का हम यूज कर रहे हैं। देखो यहाँ पे ये डायग्राम क्या दिखा रहा है, सिंथेटिक आरएनए है तुम्हारा, ये हुई क्या तुम्हारी सेल मेम्ब्रेन, क्योंकि एट the end हम क्या, कैसा इंटरफेरेंस है, ये सेलुलर इंटरफेरेंस है, सेल के अंदर जाके उसके मेटाबॉलिज्म की बैंड बजा रहे हैं। तो सेल के अंदर गया, अंदर गया तो पहले से कौन प्रेजेंट था भैया, इसने खुद का क्या किया, कॉम्प्लीमेंट्री डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनाया। और सपोज करो यहाँ पे कौन था, कौन प्रेजेंट था, तुम्हारा ट्रांसलेशन होने वाली थी, ये बुक का डायग्राम नहीं है पर तुम्हें समझाने के लिए बता रही हूँ। तो ट्रांसलेशन होने वाली थी, तो ट्रांसलेशन वाला जो यूनिट है उसके साथ कंबाइन होके उसके जितने भी सब पार्टिकल्स है, राइबो तुम्हारा पॉलीमरेज, इन सब का क्या कर दिया, बैंड बजा दिया, तो सब अलग अलग फ्रेगमेंट के फॉर्म में गिर गए। अब क्या ट्रांसलेशन होगा, नहीं होगा, तो प्रोटीन बनेगा, नहीं बनेगा, रिजल्ट क्या होगा, सेल ही खुद मर जाएगा। और जब सेल मर रहे हैं बहुत सारे तो वो नेमेटोड भी मर जाएगा। ठीक, देखो ये है वो डायग्राम। तो हमने किसकी तरह इन्फेक्ट करा है, वायरस का यूज करके, कोई भी डिलीवरी वेक्टर जो क्या हो सकता है, जल्दी बताओ, अभी पढ़ा, या तो ट्रांसपोजोम होगा या फिर क्या होगा तुम्हारा एक वायरस होगा। ठीक है, दोनों में से कुछ भी यूज कर सकते हो। ठीक, उसके बाद अंदर आया, अनकोटिंग किया, अब न्यूक्लियस के अंदर घुसा, न्यूक्लियस के अंदर ये किसका था, होस्ट डीएनए था। अब होस्ट डीएनए ने क्या प्रोड्यूस किया तुम्हारा, इसके अंदर फिट होके सेंस और एंटी सेंस, तो वो अपना क्या आरएनए प्रोड्यूस कर रहा है, पर साथ में वो इसके साथ अटैच होके अपना भी डीएनए, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए या आरएनए प्रोड्यूस किया, और ये जो उसकी मशीनरी थी उसमें जाके जुड़ गया, जुड़ गया और तोड़ डाला हर चीज, इंटरफेयर कर दी। तो देखो डिग्रेडेशन हो गया, टुकड़े टुकड़े में बैठ गया, तो ट्रांसक्रिप्शन नहीं हो पाया। मतलब अल्टीमेट मोटो क्या है, हमको ट्रांसक्रिप्शन नहीं होने देना है, हमको नहीं मतलब उस नेमेटोड के सेल के अंदर ट्रांसक्रिप्शन को रोकना है। ठीक, तो ये डायग्राम नहीं आएगा पर तुम्हारे समझने के लिए बहुत अच्छा डायग्राम है, तो चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो। चलो अब मूव करते हैं अगले वाले टॉपिक पे। तो अभी तक हमने पढ़ा एग्रीकल्चर में कैसे यूज हो रहा है, एग्री एग्रोकेमिकल, ऑर्गेनिक और जीएमओस का यूज करके। जीएमओ में पढ़ा हमने बीटी और आरएनएआई टेक्निक। दूसरा जो टॉपिक है इस चैप्टर के अंदर वो है तुम्हारा मेडिसिन में। अब मैं बोलोगे मैम मेडिसिन में तो पहले से ही बहुत यूज हो रहा है, करेक्ट, इसी में हमको दो तीन तरीके से पढ़ना है। ठीक है, सबसे पहले इंडिया में कितने टोटल रिकॉम्बिनेंट थेरेपेटिक्स हैं, मतलब रिकॉम्बिनेंट टेक्निक्स है जो यूज हो रहे हैं मेडिसिन फील्ड में, टोटल ट्वेल्व है। हम उसमें से सिर्फ तीन पढ़ने वाले हैं। ठीक है, पहले वाले से स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है इंसुलिन। इंसुलिन या करेक्ट वर्ड है अब बोलना जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। क्यों मैम?
पहले जो इंसुलिन यूज करते थे हम किस दूसरे एनिमल्स की यूज करते थे। कौन से एनिमल्स की? जो स्लॉटर हाउस में जाने वाले हैं, या तो काउ होता था, या तो पिग होता था, या शीप होता था, या हॉर्स होता था। उनके पैनक्रियाज से वो इंसुलिन निकाल लेते थे और अपने में इंजेक्ट कर लेते थे। बट वापस प्रॉब्लम कहाँ आती थी? हर इंसान की बॉडी अलग-अलग तरीके से रिएक्ट करती है। तो हो सकता है किसी को एलर्जी होती थी, किसी को नहीं हो जाती थी, किसी को एनाफिलेक्टिक शॉक लग जाता था, बेचारा लगा इंसुलिन पर बॉडी को लगा कोई बाहर का आ गया, एंटीजन आ गया, चलो मारते हैं। इतना ज्यादा बॉडी में एंटीबॉडी प्रोड्यूस हुई कि वो इंसान ही चल बसा हमेशा के लिए, ठीक है। तो ये चीज, ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा देखी गई। तो फिर साइंटिस्ट ने बोले एक काम करते हैं, जब अपन को पता है कि ह्यूमन का इंसुलिन अलग है और वही इंसुलिन जो हम हॉर्स से निकाल रहे हैं या काउ से निकाल रहे हैं या शीप से निकाल रहे हैं या पिग से निकाल रहे हैं, उनमें थोड़ा तो कुछ ना कुछ अंतर होगा। तो एक काम करते हैं, हम ह्यूमन का ही जो जीन है, समझो बात को, ह्यूमन का ये डीएनए हुआ, डीएनए का जो जीन हुआ जो क्या प्रोड्यूस कर रहा है, इंसुलिन, इसी जीन को कट करते हैं और किस में डाल देते हैं, बैक्टीरिया में। और बैक्टीरिया को क्या कर लेते हैं, कल्चर करते हैं। क्या यूज करके, बायोरिएक्टर्स का यूज करके। फिर एट the end कुछ प्रोडक्ट निकल के आएगा, आएगा कि नहीं, फिर उसका क्या करेंगे हम, डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस करेंगे। और जब ये इंसुलिन निकलेगा और उस इंसान को लगाएंगे तो ये तो एग्जैक्ट सेम इंसुलिन कॉम्पोजिशन होगा जो इंसान खुद बना रहा था। क्यों? क्योंकि ये तो डीएनए से ही लिया गया है। किसके डीएनए से? ह्यूमन के ही डीएनए से। तो दोनों का केमिकल कॉम्पोजिशन स्ट्रक्चर तो सेम होगा ना, इसीलिए ये टेक्निक इंट्रोड्यूस हुई, ठीक है। तो previously insulin extracted from animal causes allergy. तो अब देखो ये इतना पॉइंट समझ में आया, चलो अगले पॉइंट पे मूव करते हैं। तो अब देखो जो प्रो इंसुलिन है, अब यहाँ पे पढ़ रहे होगे तुम प्रो इंसुलिन लिखा है मैम, तो देखो इंसुलिन के दो तरीके होते हैं, एक होता है इनएक्टिव फॉर्म, याद करो सेम उसी तरीके से जै-, जैसे थोड़ी देर पहले हमने क्रायो प्रोटीन का पढ़ा था कि प्लांट के अंदर वो इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, जैसे ही बेसिक मीडियम में जाता है वो एक्टिवेट हो जाता है, ठीक। तो वह, वहां पे हमने क्या बोला था, प्रोटोटॉक्सिन। तो यहाँ पे ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है तो उसको क्या बोलते हैं, प्रो इंसुलिन। पर अब हमको चाहिए किस फॉर्म में, एक्टिव फॉर्म में, मतलब इंसुलिन की फॉर्म में। तो बोलोगे मैम दोनों में डिफरेंस क्या हुआ? दोनों में सिर्फ एक चेन का डिफरेंस है, एक पेप्टाइड चेन का डिफरेंस है। देखो जरा यहाँ पे ये है प्रो इंसुलिन, इसमें काम के तीन रीजन है, मतलब तीन, हम प्रो इंसुलिन को तीन में डिवाइड कर सकते हैं। ये है तुम्हारा ए पेप्टाइड, ये है तुम्हारा बी पेप्टाइड, और जो ग्रे वाला दिख रहा है वो है सी पेप्टाइड। तीनों के तीनों किससे जुड़े हुए हैं, यहाँ पे एसएस करके लेबलिंग है। एनसीईआरटी का डायग्राम है, अपनी बुक ओपन करके देखो तो एसएस वहां पे लेबलिंग दिख रही होगी, मतलब ये किससे जुड़ा हुआ है, डाइसल्फाइड बॉन्ड से। तो जल्दी से मुझे बताओ डाइसल्फाइड से क्या याद आया? तुमने इम्यूनिटी वाले चैप्टर में पढ़ा था, एंटीबॉडी हेवी चेन और लाइट चेन भी किससे जुड़ी रहती है, डाइसल्फाइड बॉन्ड से।
देखो अगर एक वर्ड कहीं आ रहा है ना तो ट्राई टू रिकॉल, याद करने का ट्राई करो कि पिछले कहीं चैप्टर में ऐसा कुछ पढ़ा था क्या। चलो वापस आते हैं इसी पे। तो ये है प्रो इंसुलिन जो है इनएक्टिव, क्यों? क्योंकि इसमें तीन पेप्टाइड्स होते हैं ए, बी और सी, जिसमें से काम की कौन सी नहीं है, सी। तो अगर हमने इसके डाइसल्फाइड बॉन्ड को तोड़ दिया तो तुम्हारी ए चेन अलग हो गई, बी चेन अलग हो गई और सी अलग हो गई। और अगर ए और बी को हमने मर्ज कर दिया तो ये बन गया तुम्हारा एक्टिव इंसुलिन, ठीक है। तो वही किया गया है। देखो तो प्रो इंसुलिन जो इनएक्टिव है, इसमें ती, कितनी पेप्टाइड चेन है, तीन पेप्टाइड चेन। अब मैच्योर इंसुलिन कैसे बनाओगे, इसका बॉन्ड तोड़ दो, ए और बी को ले लो, जोड़ दो और फिर प्रोडक्शन स्टार्ट करो। तो mature insulin is done by using R DNA technique. याद करो recombinant DNA technique. At the end insulin क्या है, हार्मोन है। हार्मोन क्या होता है, प्रोटीन होता है। प्रोटीन किससे कोड होता है, जीन से कोड होता है। अब जीन के अंदर तीन टुकड़े के फॉर्म में है, ए बी और पेप्टाइड ही ना, तो ए बी और सी। तुमने सी को हटा दिया, ए और बी का हमने वो सेगमेंट ले लिया जीन का जो रिस्पॉन्सिबल है ए पेप्टाइड को प्रोड्यूस करने के लिए, बी पेप्टाइड को प्रोड्यूस करने के लिए, दोनों को उठाया, ज्वाइन कर दिया और उठा के एक वेक्टर में डाल दिया। उस वेक्टर को उठा के वापस एक किस में डाल दिया, होस्ट में डाल दिया और प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया। तो यही किसने किया था फर्स्ट टाइम, एक अमेरिकन कंपनी ने किया था। उस अमेरिकन कंपनी का नाम क्या है, एली लिली। ये है तुम्हारा वापस क्वेश्चन, तो स्टार मार्क करो। कब किया था, 1983 में। Eli Lilly company did this by incorporating A and B peptide in plasmid. याद करो प्लाज्मिड क्या है, वेक्टर। किसका वेक्टर, ई कोलाई का वेक्टर। बस उन्होंने क्या किया, वो जीन ले लिया जो ए के लिए रिस्पॉन्सिबल है प्रोड्यूस करने के लिए, वो जीन निकाल लिया जो बी के लिए, दोनों को मर्ज कर दिया, ज्वाइन किया, ये वाला जीन का मतलब डीएनए का पोर्शन लिया, यहाँ का वेक्टर पकड़ा जो प्लाज्मिड था, यहाँ पे ऐड कर दिया। ऐड करने के लिए वापस डीएनए लाइगेस का यूज किया, इसको उठा के किस में डाल दिया, ई कोलाई में। चेक किया कि क्या वो कॉम्पिटेंट है कि नहीं। उसके बाद इसका क्या किया, कल्चर कर लिया, कहाँ पे, बायोरिएक्टर में। बायोरिएक्टर के बाद क्या प्रोड्यूस होने लगा, हार्मोन प्रोड्यूस होने लगा। बस उसका क्या कर लिया, बायो प्रोसेसिंग कर लिया, और क्या आ गया मार्केट में, आ गया इंसुलिन के इंजेक्शन। ठीक, तो ये था तुम्हारा इंसुलिन के बारे में। अब दूसरा जो तरीका तुमको पढ़ना है मेडिसिन में, उसको बोलते हैं जीन थेरेपी। अब तुम खुद सोचो, तुम बोलोगे मैम इतना अगर हमारी बॉडी में पेनक्रिया में कुछ प्रॉब्लम हो गई है कि वो इंसुलिन हार्मोन निकाल नहीं पा रहा है, तो हमने इतना दुनिया भर का डीएनए उठाया, वेक्टर में डाला, बैक्टीरिया में डाला, बैक्टीरिया को फोर्सफुली बोला कि चलो अब तुम प्रोड्यूस करो वो हार्मोन, फिर वो लिया और इंजेक्ट किया। उससे बेटर है कि वो इंसान ही पकड़ो जिसमें गड़बड़ है, उसका डीएनए लो, वो डीएनए का जो पर्टिकुलर जीन है जो खराब हो गया है उसी को चेंज कर दो। हाँ हो सकता है, उसी को तो हम पढ़ेंगे जीन थेरेपी के अंदर। पर सोचो हमको अगर कोई ऐसा जीन है जो जो बीमारी कॉज कर रहा है, पूरी बॉडी में डिजीज कर रहा है, तो तुम कौन कौन से सेल ले लेके सारी चीजें चेंज करोगे? तो उस केस में हमें किस में चेंज लाना पड़ेगा? जीन में ही चेंज लाना पड़ेगा, पर एम्ब्रियोनिक स्टेज पे। तो समझो बात को, <coughs> अगर तुमने एम्ब्रियोनिक स्टेज पे चेंज करना है मतलब पहले तो तुमको डिटेक्ट करना पड़ेगा। हो सकता है कोई ऐसी बीमारी हो जो फैमिली में रन कर रही हो, अब तुमको लग रहा है कि जो अगला आने वाला ऑफस्प्रिंग है या जो बेबी है उसमें भी हो सकता है। तुमने टेस्ट लगा लिए, तुमको लगा नहीं चेंज तो हो सकता है, तो तुमने क्या किया भाई, एम्ब्रियो का सेल लिया, सेल का डीएनए लिया, डीएनए में सपोज करो जो पर्टिकुलर जीन था वो खराब था या वो पर्टिकुलर जीन प्रेजेंट ही नहीं था, तो तुमने क्या किया, एक इंसान का नॉर्मल सेल लिया, उसका डीएनए लिया, डीएनए का वो जीन लिया जो इसमें या तो खराब था या तो प्रेजेंट नहीं था, तो तुमने यहाँ से वो खराब जीन हटाया, यहाँ का वो जीन उठा के यहाँ डाल दिया, या फिर अगर प्रेजेंट नहीं था तो ये उठाया और यहाँ डाल दिया। जल्दी बताओ कौन सी टेक्निक यूज की गई होगी इस केस में? माइक्रो इंजेक्शन। हमेशा कुछ ना कुछ पुराने चैप्टर का इंटरलिंक करके पढ़ो। याद करो जीन गन हमने किस में पढ़ा था? प्लांट्स में चेंज लाने के लिए, और माइक्रो इंजेक्शन किसके लिए पढ़ा था? एनिमल के लिए। दूसरा तरीका हमने कौन सा पढ़ा था कि अगर हमें यूज करना है एनिमल्स में तो हम कैंसरस सेल लाइन यूज करते हैं। किसका यूज करके? रेट्रोवायरस का यूज करके, ठीक। तो जीन गन मतलब बेसिकली क्या, वही जीन का चेंज कर रहे हो, पर यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं? जीन थेरेपी। मतलब हमने क्या किया, जो पूरी बीमारी की जड़ है वो खराब जीन, उसी को क्या कर दिया, बदल डाला। देखो normal gene is introduce in individual और एम्ब्रियो। अगेन बीमारी टू बीमारी डिपेंड करेगा कि कैसे तुम ट्रीट कर रहे हो, पर अगर एम्ब्रियो में वो चीज होगी तो वो एकदम सही रहेगी, ठीक। अब ये फर्स्ट टाइम किस में किया गया था? एक लड़की में, चार साल की लड़की थी जिसका नाम था असांती डिसिल्वा। वो किससे सफर कर रही थी? एडीए से सफर कर रही थी। कब? नाइनटीज नाइनटीज में। इतनी पुरानी टेक्निक है। तो एडीए क्या होता है मैम? एडीए एक इम्यू ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। क्या है उसका फुल फॉर्म? एडेनोसाइन डीअमीनेज। अब इसमें होता क्या है मैम? इसमें होता यह है कि हमारा इम्यून सिस्टम खुद पे ही अटैक कर देता है, ठीक है, और इसी का रिजल्ट क्या होता है कि स्किड का फॉर्मेशन हो जाता है, सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डेफिशिएंसी। ऐसी बीमारी जिसमें होता क्या है, तुम्हारी बॉडी के जो लिम्फोसाइट है वो काम नहीं करेंगे, तुम्हारी बॉडी की इम्यून सिस्टम काम नहीं करेगा, और तुम बेसिक बीमारियां जैसे तुम्हारा बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन या फिर फंगल इन्फेक्शन से भी तुम्हें बहुत ज़्यादा रिएक्शन हो जाएगा और अल्टीमेटली इतना ज़्यादा सीवियर प्रॉब्लम हो जाएगी कि डेथ भी हो सकती है सीवियर केसेस में, ठीक। अब वापस याद करो, मैंने बोला लिम्फोसाइट काम नहीं करेंगे। लिम्फोसाइट मतलब क्या हुआ? डब्ल्यूबीसी।
तो डब्ल्यूबीसी जल्दी बताओ प्रोड्यूस कहाँ होती है, आरबीसी बोलो या डब्ल्यूबीसी बोलो, कहाँ होती है? बोन मैरो में। तो देखो अगर हायर ऑर्गेनिज्म की बात करें इंडिविजुअल की, मतलब मैम उसके बोन मैरो हमें हमेशा टाइम टू टाइम चेंज करने पड़ेंगे, करेक्ट। या फिर अगर वो चीज़ इनहेरिटेड चल रही है तो एम्ब्रियो उठा उसके डीएनए में जाके चेंज कर डालो। तो देखो ये जो पिक्चर दिख रहा है इसमें तुम्हें बबल बेबी जैसा दिख रहा होगा, है ना, एक बेबी है जो पूरा पूरा एकदम पैक वैक होके है। क्यों? क्योंकि वो बहुत प्रोन है, उसके पास इम्यून सिस्टम ही नहीं है, इम्यूनिटी ही नहीं है। जरा सा देखो अभी मैं इतना बोल रही हूँ, तुम अपने रूम पे या चेयर पे बैठ के सुन रहे हो, कंटिन्यूस तुम्हारे आसपास आसपास bacterial infection, viral infection, fungal infection चल रहा है, पर हमारी बॉडी कंटिन्यूस फाइट दे रही है हमको जिंदा रखने के लिए, वो भी हेल्दियर फॉर्म में। अब इसका तो इम्यून सिस्टम ही नहीं है, ढंग काम करना ही बंद कर दिया है, ढंग से काम नहीं कर रहा है, तो उसको प्रोन है वो इन्फेक्शन का, ठीक है। इसलिए उन्होंने क्या किया है, पूरा ऐसा पैक करके रखा हुआ है कि बिल्कुल जरा जो भी एयर भी लेनी है वो स्टेराइल एयर लेनी है, ठीक है। चलो तो अब देखते हैं इसको कैसे ट्रीट करते हैं। तो ये था तुम्हारा किसका, तो ये जो मैंने अभी पूरा बताया ट्रीट करने से पहले, तो एडीए किस चीज़ का था, यही। अब इसको दो, दो तीन तरीके से ट्रीट किया जा सकता है। या तो तुम क्या करो, वही जो मैं बता रही थी हायर इंडिविजुअल में बोन मैरो ट्रांसप्लांट। पर बताओ बोन मैरो ट्रांसप्लांट क्या परमानेंट इलाज है क्या? नहीं, हमेशा bone marrow time to time क्या करना पड़ेगा, ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा। सोचो बोन मैरो कहाँ होता है, जो इनर मोस्ट पोर्शन होता है हमारी हड्डियों का, उसको बोन मैरो बोलते हैं। अब इस इंसान का जो बीमार है उसमें ये ढंग से लिम्फोसाइट बन नहीं रहे, तो तुमने क्या किया, एक नॉर्मल इंसान का बोन मैरो लिया, इसका जो डिफेक्टेड बोन मैरो था वो हटाया, उसका बोन मैरो डाला। सेम ऐसे ही कुछ होता है थैलेसीमिया के केस में, तो ये भी किया, पर ये वापस तुम्हें एक पर्टिकुलर टेम्पररी है ना, कुछ इंटरवल तक किया, फिर वापस करना पड़ेगा, फिर वापस करना पड़ेगा। तो इसका परमानेंट इलाज क्या है, जीन लो, करेक्ट जीन लो और क्या करो, उस सेल के डीएनए के अंदर जाके इनकॉर्पोरेट कर दो। पर वापस अगर इंडिविजुअल में करोगे या फिर दूसरा तरीका, मतलब पहला तो मैम आ गया समझ में कि हमने बोन मैरो कर दिया, दूसरा जीन लिया, डीएनए में इनकॉर्पोरेट किया। अब बोलोगे मैम कौन से डीएनए में करोगे इनकॉर्पोरेट, जो तुम्हारे लिम्फोसाइट का, क्योंकि प्रॉब्लम किसकी है, लिम्फोसाइट की। तो तुमने क्या किया, जो ये बीमार इंसान है उसका लिम्फोसाइट थोड़ा सा निकाला, सेल्स लिए, कल्चर किए किसमें, लैब में उगाए उनको, सेल कल्चर किया, किसका, वापस लिम्फोसाइट का किया, ठीक है। अब इस सेल के अंदर या तो माइक्रो इंजेक्शन से या जो भी तुम टेक्निक यूज कर रहे हो उसका क्या किया, रिकॉम्बिनेंट जीन या जो डीएनए है जो हमारे इस प्रोटीन जो गायब हो गया इस इंसान में, वो क्या कर दिया, इनकॉर्पोरेट कर दिया। कल्चर हो गया पूरा।
अब ये कल्चर उठा के उस इंसान के लिम्फोसाइट या बोन मैरो में वापस ट्रांसप्लांट कर दिया, पर वापस ये तुम्हें टाइम टू टाइम चेंज करना पड़ेगा। बताओ क्यों? क्योंकि लिम्फोसाइट ही तुमने अब पहली थी खराब लिम्फोसाइट जिसमें वो जीन गड़बड़ था, तुमने इसमें से थोड़ा निकाला, लैब में कल्चर किया, इसमें सही वाला जीन डाला, ये वापस उठाया, वापस इस इंसान में डाल दिया, पर डाला किसमें था? सेल्स में, लिम्फोसाइट में। अब लिम्फोसाइट का भी तो एक टाइमलाइन है ना, लाइफ स्पैन है, जैसे ही वो लिम्फोसाइट मरी वापस प्रॉपर्टी चली गई। तो मतलब इस इंसान को बार बार, मतलब एक तरीका, या तो bone marrow, fresh healthy bone marrow transplant करते रहो, ये करो, नहीं तो दूसरा तरीका क्या, बार बार कल्चर लो, उगाओ, उसमें सही जीन डालो, फिर जब वो उग जाए वापस इसमें करो, जैसे इसके पुराने बोन मैरो की लाइफ खत्म हो जाए, हो गई, वापस यही चीज बार बार रिपीट करते रहो। तीसरा तरीका, अगर यही करना है तो कहाँ करो, एम्ब्रियोनिक सेल में, एक बार ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। पर वापस ये जो चीज़ है ये अंडर रिसर्च है, धीरे धीरे ये चीज़ इंट्रोड्यूस होगी, पर फिर भी सोचिए कितनी पुरानी फर्स्ट टाइम टेक्निक कब डेवलप हो गई थी, नाइनटीन नाइंटीज़ में। तो पहला तुमने मेडिसिन फील्ड में पढ़ा इंसुलिन के बारे में, दूसरा पढ़ा तुमने जीन थेरेपी के बारे में। चलो अब तीसरा हम स्लाइड में पढ़ने जा रहे हैं किसके बारे में, मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक या डायग्नोसिस। तुम रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी यूज करते हैं अलग अलग डायग्नोसिस के लिए, जैसे जिसमें हम पीसीआर टेक्निक, एलाइजा टेक्निक भी यूज करते हैं। अब भी जल्दी बताओ, पीसीआर का तुमने नाम रिसेंटली सुना होगा, किसमें, जल्दी बताओ, कोविड टेस्ट, हम क्या बोलते हैं, आरटीपीसीआर कराना पड़ेगा। तो खुद सोचो ना बाबा, वो पीसीआर क्या स्टैंड कर रहा है, सेम वही पीसीआर जो हम पढ़ रहे हैं, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। तो अगर बताओ पॉलीमरेज चेन रिएक्शन बेसिकली करता क्या है, जो भी डीएनए है उसको क्या कर देता है, एम्पलीफाई कर देता है। अब बोलोगे मैम कोविड में कैसे पता चल रहा है? सपोज करो कोविड का इन्फेक्शन हुआ, इन्फेक्शन उस इंसान को हुआ, इंसान के सेल के अंदर वापस वायरस कैसा है, रेट्रोवायरस, उसने अपना डीएनए डाल दिया किसके अंदर, डीएनए किसका, ह्यूमन के डीएनए के अंदर। अब हमने क्या किया, वही डीएनए लिया, उसका मल्टीपल कॉपीज बनाते चले गए, और अगर फिर बाद में स्टडी करने के बाद हमको पता चला अरे इस ह्यूमन डीएनए के साथ साथ हमको वायरल डीएनए भी बहुत सारी फॉर्म में दिख रहा है, कंफर्म हो गया कि इस इंसान को क्या हुआ है, कोरोना इन्फेक्शन। देखो जरा, तो फर्स्ट टाइम पीसीआर कहाँ यूज किया गया था, to detect HIV in AIDS patients, detect mutation in cancer patient also. तो अगर कोई एक सेल वापस I like it वाली सेल बन चुकी है, पगला चुकी है सेल, बेसिकली कैंसर सेल हो चुकी है, तो उसका डीएनए या उसका जीन कुछ ना कुछ तो गड़बड़ाया रहेगा। अब वो कितनी फैल रही है, जब हम अलग-अलग टिश्यू ले लिया हमने और उसका क्या किया, पीसीआर लगाया, तो हमको वो जो गड़बड़ वाला पोर्शन है डीएनए का वो हमें ज़्यादा नंबर में दिखने लगा। तो हमको समझ में आ गया कि अरे ये ज़्यादा नंबर में बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स में मिल रहा है, मतलब कैंसर बढ़ता जा रहा है, या फिर जो एचआईवी का वायरस है वो एड्स के पेशेंट में अब इस सेल में भी डैमेज किया है, इस सेल में भी डैमेज किया है, इस सेल में भी डैमेज किया है।
आई बात समझ में? देखो कोरोना टेस्ट भी किसका यूज कर रहा है, पीसीआर टेक्निक का, तभी तो हम टेस्ट का नाम बोलते हैं आरटीपीसीआर, ठीक। दूसरा ऑटो रेडियोग्राफी। तो ऑटो रेडियोग्राफी क्या है? अ सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और आरएनए टैग विद रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल। देखो इतना मैम बोलोगे इतना टेक्निकल समझ में नहीं आ रहा, ठीक है, धीरे धीरे पढ़ो। सबसे पहले ग्राफी का मतलब क्या होता है? कोई भी चीज तुम्हें प्रिंटेड ग्राफ पेज के फॉर्म में दिख रही है, मतलब कोई चीज रिपोर्ट्स के फॉर्म में दिख रही है, ठीक है। अब ऑटो रेडियोग्राफी, अब रेडियो का मतलब क्या होता है? वो फोन वाला एफएम वाला रेडियो नहीं बोल रही हूँ वहाँ, यहाँ पे रेडियो मतलब रेडिएशन का मतलब है, ठीक है। मतलब ऐसा कोई चीज तुमने अटैच किया है कि जब उसको कोई पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट पड़ोगे तो वो खुद एमिट करने लगेगा, एनर्जी दिखाने लगेगा, अरे मैं हूं यहाँ पे। तो समझो बात को, तो रेडियो का मतलब यहाँ पे एमिट कर रहा है मतलब क्या, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स या रेडियो एक्टिव केमिकल या मॉलिक्यूल का यूज किया है, ठीक। तो एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए और आरएनए, मतलब तुम्हारा सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए है या आरएनए है, उसको टैग, टैग मतलब अटैच कर दिया है तुमने, ठीक है। उसके जो भी पेप्टाइड्स है या फिर जो भी उसके बॉन्ड्स है या जो न्यूक्लियोटाइड्स है उसमें तुमने क्या कर दिया, अटैच कर दिया। क्या अटैच किया है? रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल। अब जो भी चीज रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल होता है वो किसी को अटैच करने में, आइडेंटिफाई करने में यूज करते हैं, उसको हम प्रोब बोलते हैं, ठीक है। Is allowed to hybridize to its complementary DNA in a clone of cell followed by detection using autoradiography. अब समझो, अब बोलोगे मैम ये कुछ समझ में नहीं आ रहा, समझो बात को। सपोज करो एक नॉर्मल सेल है, मैं तुम्हें ये चीज एंटीजन के मीनिंग से समझाऊंगी, ठीक है। तो एक नॉर्मल सेल है, ठीक है, सेल है मतलब सेल मेम्ब्रेन होगी, सेल मेम्ब्रेन मतलब उसके ऊपर प्रोटीन्स लगे होंगे, तो प्रोटीन किसकी तरह काम करेंगे, एंटीजन की तरह। सपोज करो इसी एंटीजन को अटैच कर दिया मैंने एक चमकदार चीज से, तो चमकदार चीज कुछ और नहीं, एक रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल हो गया जिसको मैंने प्रोब बोला। अब मैंने देखा और फिर उसको एक ऑटो रेडियोग्राम या फिर बोल सकते हैं एक मशीन के थ्रू स्कैन करवाया, तो मुझे कुछ चीज़ें चमकती हुई दिखने लगी। अब मुझे पता है कि नॉर्मल सेल में ये वाला एंटीजन प्रेजेंट होता है, तो जो मैंने केमिकल प्रोब डाला है, जो रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल डाला है, जितना मेरे को रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल दिखेगा मेरे रिपोर्ट में, मतलब उतने मेरे क्या हुए, नॉर्मल सेल। तो अब इसमें मैं क्या पहचान रही हूँ, एबनॉर्मल सेल पहचान रही हूँ। सपोज करो एक पर्टिकुलर जैसे रिपोर्ट है, सपोज करो ये ब्रेन का स्ट्रक्चर है, ठीक है, यहाँ पे ब्रेन का टिश्यू है, ये इतना पोर्शन मेरा क्या कर रहा है, ब्रेन का पर्टिकुलर पार्ट का चमक रहा है, ऑटो रेडियोग्राफ रेडियो एक्टिविटी दिखा रहा है, क्योंकि रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल है तो वो चमक रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वहां पे नॉर्मल सेल है और नॉर्मल सेल ही इस मॉलिक्यूल के साथ या प्रोब के साथ अटैच होंगे। तो बोलोगे मैम मतलब एबनॉर्मल मॉलिक्यूल, एबनॉर्मल मॉलिक्यूल या जो डिफेक्टिव मॉलिक्यूल है या जो डिजीज सेल है, मॉलिक्यूल बोलने से ज्यादा बेटर है सेल बोलना।
तो जो डिफेक्टिव सेल है या जो बीमार सेल है उनमें वो जो एंटीजन था वो अब नहीं है। तो प्रोब आएगा भी तो अटैच कहाँ करेगा, कहीं नहीं, क्योंकि अटैच करने की तो जगह ही नहीं है। तो जब मैंने स्कैन किया तो वो प्रोब तो चमकेगा ही नहीं। मतलब अगर इतने में से टिश्यू में से इतनी चीज़ चमक रही है और इतना चीज़ ऐसे ब्लैंक ब्लैंक दिख रही है, मतलब ये क्या है, मेरे डैमेज टिश्यू दिखा रहा है मेरे को, ठीक है। सेम चीज तुम दूसरा उल्टा वाइस एंड वर्सा भी यूज कर सकते हो। हमने ऐसा एक प्रोब डिजाइन किया जो जाके कैंसरस सेल पे ही अटैच होगा, ठीक है। अब जब मैंने वो स्कैन किया, जब मैंने देखा तो जहां जहां वो रिपोर्ट में चमक रहा है, मतलब वो, वो सेल क्या है, सारी कैंसरस सेल है। क्यों? क्योंकि वो प्रोब ही एकदम स्पेसिफिक डिजाइन किया गया था कि कैंसरस सेल, सेल मतलब सेल मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन मतलब ऊपर का जो एंटीजन उसके साथ अटैच हो, जो ऐसे एंटीजन जो सिर्फ कैंसरस सेल में मिलेंगे। आई बात समझ में? तो ये सब क्या था, ऑटो रेडियोग्राफी के बारे में था। चलो अब आते हैं, तो इसी में तुमने एक और टेक्निक मैंने पीसीआर के बाद लिखा था एलाइजा। तो एलाइजा का फुल फॉर्म अपन को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में 110% क्वेश्चन है। तो क्या है एलाइजा, मतलब एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है। कैसा ऐसे है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। ये किसके ऊपर काम करता है, वही जैसे अभी मैंने बोला एंटीजन एंटीबॉडी, तो वहां पे प्रोब किसकी तरह काम कर रहा था, एंटीबॉडी की तरह, ठीक है। तो और किसके ऊपर अटैच हो रहा था, एंटीजन की तरह। तो ये भी उसी इंटरैक्शन पे काम कर रहा है। देखो जरा डायग्राम को, अब देखो ये रहा तुम्हारा, अब ये जो डिस्क है वो डिस्क नहीं है, तुमको दिख रहा है डिस्क, मानो ये सेल है, तो सेल का ये क्या हुआ, सेल मेम्ब्रेन हुई, ठीक है। ये हुई क्या, सेल मेम्ब्रेन। अब सेल मेम्ब्रेन के ऊपर कुछ प्रोटीन निकलते रहते हैं, उसको हमने क्या एज्यूम किया, ये है तुम्हारा एंटीजन, ठीक है। उससे क्या अटैच हुई, प्राइमरी एंटीबॉडी, क्योंकि एंटीजन के ऊपर क्या अटैच होता है, प्राइमरी एंटीबॉडी। अब प्राइमरी एंटीबॉडी से हमने प्राइमरी एंटीबॉडी ही ऐसे डिजाइन की थी कि उसके ऊपर जब हम सेकेंडरी एंटीबॉडी डालेंगे वो भी प्राइमरी एंटीबॉडी पे अटैच कर जाएगी। तो ये हुई तुम्हारी सेकेंडरी एंटीबॉडी अटैच, और सेकेंडरी एंटीबॉडी को कुछ चमकदार चीज से प्रोब किया था, मतलब कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट से हमने क्या किया था, प्रोब किया था, ठीक है। तो अगर वापस बेसिक कंसेप्ट वही है कि अगर ये सेल खराब सेल है, डिजीज सेल है, डैमेज सेल है, तो हो सकता है ये एंटीजन दिखे, ठीक है। तो अगर एंटीजन होगा तो जो मैं एंटीबॉडी और सेकेंडरी एंटीबॉडी डालूंगी वो सब इसमें अटैच हो जाएगा, तो जब मेरी रिपोर्ट आएगी उसमें वो चीज़ चमकने लगेगी, मतलब मेरे को पता चल जाएगा बाबा इस टिश्यू में इतने सारे सेल्स क्या है, डैमेज्ड है। या इसी को रिवर्स फॉर्म में यूज करो, मतलब नॉर्मल सेल मेरे को, नॉर्मल सेल में एंटीजन रहेगा तो ये सारे चमकेंगे, तो जो चीज़ मेरे को नहीं दिख रही, जो कुछ फोकस, जो चीज़ मेरे को कुछ, अ, रिपोर्ट में दिख नहीं रही है, मतलब उतने सेल क्या है, डैमेज्ड है। आई बात समझ में? तो ये किसके ऊपर काम कर रही है, एंटीजन एंटीबॉडी इंटरैक्शन पे। चलो अगली स्लाइड पे मूव करते हैं।
तो अब कौन सा टॉपिक पढ़ना है? Transgenic animal. तो देखो ट्रांसजेनिक एनिमल मतलब हमने उनमें कुछ मॉडिफिकेशन लेके आए हैं, ठीक है। तो पहले समझते हैं क्या मतलब होता है ट्रांसजेनिक एनिमल का। Animals that have their DNA manipulated, वही चेंजेस लेके आ गए, to possess and express an extra gene are known as transgenic animal. अब बोलोगे मैम एनिमल में क्या चेंज आने की जरूरत है, तो यही क्वेश्चन बनेगा। देखो तो रीजन बिहाइंड ट्रांसजेनिक एनिमल, पहला टू स्टडी क्या? नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट। अभी भी हमारी बॉडी के बहुत सारे फिजियोलॉजिकल डेवलपमेंटल एस्पेक्ट्स हमको पता ही नहीं है। तो हमने क्या किया, अगर हमको हमारी morphology, anatomy, physiology, biochemical level पे, बायोमोलिकुलर लेवल पे पढ़ना है, डेवलपमेंट कैसे हो रहा है ये पढ़ना है, तो इसके लिए सबसे बेस्ट मॉडल कौन सा होता है? Transgenic animal. दूसरा, कोई बीमारी पढ़नी है, अब बहुत सारी बीमारियां हैं जैसे अल्जाइमर हुआ, पार्किंसंस हुआ, इनफैक्ट एपिलेप्सी हुआ, ये हमको पता ही नहीं है कि रीजन क्या है इसका इसके बिहाइंड। तो हमने क्या किया, हमने एक वो जीन लिया जो इंसान में वो बीमारी कॉज कर रहा था, वो जीन उठा के किस में डाल दिया, माइस में डाल दिया। सबसे बढ़िया एग्जाम्पल होता है ट्रांसजेनिक एनिमल का माइस, क्योंकि वो स्टडी सैंपल एकदम मैच करता है ह्यूमन के, ठीक है। माइस हो गया, रैट हो गया, डॉग हो गया, मंकी हो गया, इनमें डाल दिया। अब जब इसका डेवलपमेंट होने लगा तो हमने क्या किया, इसमें का सैंपल लिया, स्टडी किया कि ऐसे क्या चेंज आ रहे हैं जो ह्यूमन में आ रहे थे और हमको बीमारी का रीज़न ही नहीं पता। तो हम किसी भी बीमारी का जड़ पता कर रहे हैं कि what is the major reason behind that disease. तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, ट्रांसजेनिक एनिमल ले लो, उसका डेवलपमेंट देख लो और वही जीन इसमें एक्सप्रेस करवा लो, तो सेम सिम्टम्स आने लगेंगे जैसे इंसान में थे वो इस एनिमल में आने लगेंगे। अब बोलोगे मैम क्रूअल्टी तो हुई, हाँ हुई बाबा, पर ऐसा तो नहीं है कि इंसान में गड़बड़ हो रहा है तो चलो उसी को मार के स्टडी कर रहे हैं, है ना, ये तो कर नहीं सकते। तो हमने क्या बोला कि ठीक है चलो एनिमल में वही चीज़ एक्सप्रेस करके देखते हैं, स्टडी करते हैं, अगर पता चल गया तो बाबा बहुत सारे लोगों की क्या बच जाएगी, जान बच जाएगी, रीज़न पता चल जाएगा, ठीक। उसके बाद तीसरा रीजन क्या है, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स ऑब्टेन करने के लिए। अब बोलोगे मैम एनिमल से क्या बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स ऑब्टेन करना है, तो देखो ह्यूमन प्रोटीन अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, जल्दी बताओ तुमने इलेवेंथ में पढ़ा होगा ट्रिप्सिन कहाँ पे यूज होता है, जल्दी बताओ। नहीं याद आ रहा, चार्ट बॉक्स में लिखो, इलेवेंथ की बुक खोल के देखो। मैं सिर्फ एक क्लू दूंगी, ट्रिप्सिन यूज होता है डाइजेशन के लिए। डाइजेस्टिव सिस्टम में कहीं तो निकलता था जो किसी पर्टिकुलर चीज का डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल था। तो देखो human protein alpha one antitrypsin use to treat emphysema, पर ये ट्रिप्सिन और ये एंटीट्रिप्सिन, कैसा एंटीट्रिप्सिन, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन किस चीज के लिए यूज होता है, एम्फाइसीमा को ट्रीट करने के लिए। तो हमने क्या किया, एक ऐसा जीन उठाया, ह्यूमन प्रोटीन उठाया, एनिमल में बनाया, जिससे क्या बनेगा, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन बनेगा। बस उस इंसान, उस एनिमल से निकाला, हमने इंजेक्ट कर दिया, कहानी तो वहीं की वहीं है। Similarly attempts have been made for treatment of phenylketonuria. याद होगा टर्म वन का ही है, जेनेटिक डिसऑर्डर में तुमने पढ़ा होगा phenylketonuria and cystic fibrosis. तो ये जो बीमारियां जिस वजह से हो रही है, तो हमने क्या किया, हमको क्या करना है, प्रोडक्ट्स ऑब्टेन करने। नॉर्मल ह्यूमन में वो प्रोडक्ट्स नहीं बन पा रहे थे, तो हमने वही प्रोडक्ट्स किस में बनवा लिए, ट्रांसजेनिक एनिमल में। फिर वहां से क्या कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लिया, कहाँ डाल दिया, ह्यूमन में। ठीक है। In 1997 the first transgenic cow, इस पे आता है क्वेश्चन, स्टार मार्क करो, ये पिक्चर उसी का है। तो पहली गाय जो ट्रांसजेनिक थी, नाम क्या है, रोजी को बनाया गया था। क्यों? अब बताओ गाय से हम क्या ऑब्टेन करते हैं, बोलोगे मैम दूध, करेक्ट। तो नॉर्मल दूध और जो ट्रांसजेनिक काउ से जो मिल्क ऑब्टेन किया था उसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू हमने इंक्रीज करके ऑब्टेन की थी। अब ऑब्टेन ही कर रहे हैं मिल्क को, तो ऐसा करते कि जो जो उसमें न्यूट्रिएंट प्रेजेंट नहीं थे वो वाले भी जीन डलवा देते इस गाय में, तो अब जो उसका मिल्क बनने लगेगा तो उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। याद करो जब तुमने जीएमओ पढ़ा था उसमें मैंने एक बोला था गोल्डन राइस, है ना, तो सिमिलरली ऐसे ही कोई कंसेप्ट हम यहाँ यूज करें, वहां प्लांट था, ये एनिमल हो गया। देखो Rosie human produce protein rich milk 2.4 gram per litre. The milk contain human alpha lactalbumin and was nutritionally more balanced product for human babies than natural cow milk. अब समझो बात को, बहुत बार क्या होता है मदर मिल्क बेबी को नहीं पहुंच पाता, तो वो अगर याद होगा तो मार्केट में क्या आता है, फॉर्मुलेटेड मिल्क, पाउडर्ड मिल्क। पर हमने क्या किया, हमने ह्यूमन जीन निकाला जो ह्यूमन फीमेल में क्या प्रोड्यूस कर रहा था, मिल्क प्रोड्यूस कर रहा था, उस जीन को उठा के किस में डाल दिया, काउ में डाल दिया। अब जो काउ मिल्क प्रोड्यूस कर रही है उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू किसके बराबर है, ह्यूमन के बराबर। बस आधी प्रॉब्लम सॉल्व। बहुत सारे बेबीज को हो सकता है मदर की मदर की डेथ की वजह से या कोई मेडिकल टर्म होगा या मेडिकल कंडीशन होगी जिस वजह से वो फीड नहीं करवा पा रही होगी। याद करो क्यों इंपॉर्टेंट होता है मदर्स मिल्क, क्योंकि उसमें क्या रहती है, एंटीबॉडीज। कौन सी एंटीबॉडी, आईजीएम, आईजीए। तो अब ये दोनों गायब थी, हमको ये और साथ में न्यूट्रिशनल वैल्यू भी चाहिए थी, तो हमने यही जीन उठाया, काउ में डाल दिया। अब काउ का जो मिल्क आया उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू एकदम किसके बराबर था, ह्यूमन के बराबर। लो आधी से ज्यादा प्रॉब्लम हो गई सॉल्व। ठीक है, तो हमने क्या ऑब्टेन किया, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट। उसके तीन एग्जाम्पल याद रखना है, कौन कौन से, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, दूसरा कौन सा, बहुत सारी बीमारियां जैसे फिनाइल कीटोन्यूरिया और सिस्टिक फाइब्रोसिस का ट्रीट करने के लिए, और मेन तो बाबा ये रोजी का याद रखना है कि ट्रांसजेनिक काउ रोजी जो फर्स्ट टाइम यूज की गई थी उसमें क्या स्पेशलिटी थी, क्या स्पेशलिटी थी, उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू किसके साथ मैच कर रही थी, ह्यूमन मिल्क के साथ। ठीक है, दो, चौथा वैक्सीन सेफ्टी। अब वैक्सीन सेफ्टी मतलब क्या, अब इतनी मेहनत से वैक्सीन बना लिया, ये कोरोना वैक्सीन बना लिया। याद करो जब पहले बन रहा था, पहले साल में कोरोना वैक्सीन प्रोसेस में था, तो तुमने सुना होगा अभी एनिमल ट्रायल चल रहा है। कुछ आया समझ में? तो एनिमल ट्रायल का मतलब क्या हुआ, डायरेक्ट इंसान पे टेस्ट करने के पहले एनिमल के ऊपर टेस्ट होता है, पर ये एनिमल नॉर्मल तो नहीं रहेगा, उसमें भी वही जीन डाला जाएगा ताकि वो कैसे वो कोरोना के सिम्टम शो करने लगे। फिर जो हमने वैक्सीन बनाया वो उसको लगा के देखेंगे, देखेंगे क्या इसको सब, सब सारी चीज़ें सूट कर रही है कि नहीं, ऐसा तो नहीं कोई साइड इफेक्ट हो रहा है, ऐसा तो नहीं कोई एलर्जी हो रही है, क्या ढंग से ये एंटीजन एंटीबॉडी बना के कोरोना को रोकने में हेल्प कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए वापस किसका यूज चाहिए, एनिमल्स का। तो ट्रांसजेनिक एनिमल्स का क्यों यूज कर रहे हैं हम, वैक्सीन की टेस्टिंग के लिए। अब वैक्सीन की टेस्टिंग के साथ साथ बहुत सारे केमिकल्स भी है, उनकी भी टेस्टिंग की जाती है ट्रांसजेनिक एनिमल पे। तो यहाँ पे हुआ तुम्हारा जो मेडिसिन वाला, मेडिसिन नहीं, पूरा Biotechnology को हमने तीन में डिवाइड किया था, एग्रीकल्चर, एग्रोकेमिकल, ऑर्गेनिक और तुम्हारा जीएमओस, जिसमें तुमने पढ़ा बीटी और आरएनएआई, ठीक है। फिर बीच में तुमने पढ़ा मेडिसिन में, मेडिसिन में बताओ जल्दी जल्दी कौन कौन से पढ़ा था तुमने, नहीं याद आ रहा है? तो सबसे पहले हमने किसके लिए पढ़ा था, इंसुलिन के लिए, फिर था तुम्हारा जीन थेरेपी और फिर था डायग्नोस्टिक के लिए। और आखिरी वाला जो मैंने बोला था कि हम जेनेटिकली मॉडिफाइड एनिमल या ट्रांसजेनिक एनिमल यूज करते हैं for research purpose, research purpose कोई डिजीज का डिटेक्शन के लिए, फिजियोलॉजी स्टडी करने के लिए, वैक्सीन की टेस्टिंग, केमिकल टेस्टिंग। तो ये सारे क्या कंप्लीट हुए, एप्लीकेशंस कंप्लीट हुए Biotechnology फील्ड के। आखिरी टॉपिक है तुम्हारी बुक में जिसका नाम है एथिकल इश्यूज। अब तुम खुद ही बोल रहे होगे मैम इन बेचारों क्यूट क्यूट से एनिमल है उनके ऊपर क्यों टेस्ट करना, उनको भी तो पेन होता है। हाँ होता है। तो यही सब आता है बायोएथिक्स में। तो बायोएथिक्स बेसिकली क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक बॉडी है। कौन सी बॉडी है, GEAC, genetically engineering approve committee. ये कमेटी जब कुछ अप्रूव करती है ना कि ठीक है अगर तुम वैक्सीन की टेस्टिंग करना चाहते हो तो इतने जानवर होंगे, तो एथिकली देखो वो साउंड अच्छा नहीं करता। क्यों? एट द एंड तुम वो जानवर पकड़ रहे हो, उनको बीमार कर रहे हो, उन पे टेस्ट लगा रहे हो, उनको मार रहे हो, उनका पूरा एनालिसिस कर रहे हो, मर तो कोई ना कोई लाइफ रही है ना। तो पहले ये इस कमेटी से अप्रूवल लेना पड़ता है कि बाबा हमारा ये प्रोजेक्ट है, ये रिसर्च है, अगर ये रिसर्च सक्सेसफुल रही तो इतनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ह्यूमन काइंड के फेवर में है। तो जब ये कमेटी अप्रूव करती है तभी कुछ होता है। तो इसमें याद क्या रखना है, इस कमेटी का फुल फॉर्म याद रखना है, ठीक। दूसरा इसी इशू के, इसी, अ, हेडिंग के अंदर आता है पेटेंट्स। अब पेटेंट्स तुमने सुना होगा कि एक आइडिया भी पेटेंट हो सकता है, एक डिजाइन भी पेटेंट हो सकता है, एक मॉडल भी पेटेंट हो सकता है।
है कि नहीं? तो बेसिकली कोई भी चीज जो बेसिकली तुम्हारी है, ओरिजिनल है, और तुमने अभी तक देखा कि किसी ने कॉपी नहीं किया, तुमने कॉपी नहीं की है, मतलब वो भी इंपॉर्टेंट है। तो बोलोगे मैम हमारी ओरिजिनल है, पता चला कहीं से कॉपीड की हुई है, ठीक है, ओरिजिनल होनी चाहिए वो चीज। तो उसको हम क्या करवाते हैं, पेटेंट करवाते हैं कि अब अगर हमारा ये आइडिया किसी ने लिया तो उसके अगेंस्ट क्या देना पड़ेगा उस इंसान को, कुछ अमाउंट देनी पड़ेगी। तो वही क्या होता है, पेटेंट बोलते हैं। तो पेटेंट से याद आया, मैंने पहले भी बताया था कि जैसे, अ, जो डेवलपिंग कंट्रीज रहती है उनके पास उनका इंडिजिनस नॉलेज या डोमेस्टिक नॉलेज, मेडिसिनल नॉलेज बहुत ज़्यादा होता है। जैसे हमारे इंडिया में हमारे पास तुलसी, नीम, हल्दी, एलोवेरा, उसके बाद राइस, इन सब ये बहुत हम सालों से यूज़ करते आ रहे हैं। तो ये बेसिकली कहाँ का है, यहीं का है। क्यों, याद करो मैंने पिछले चैप्टर में बताया था, क्योंकि इनकी वाइल्ड वेराइटी यहीं मिल रही है, इनके डीएनए में वेरिएशन भी यहीं देखने को मिल रहा है। तो ये बेसिकली किसके हुए, हमारे देश के हुए ये सारी चीजें। पर अब क्या हुआ, यूएस ने क्या कर लिया था, पेटेंट कर लिया था। किसको कर लिया था, बासमती राइस को कर लिया था। फिर हम लड़े, याद करो सेम वही चीज, हमने बोला कि देखो हमारे माइथोलॉजिकल बुक्स में, हमारे स्पिरिचुअल बुक्स में हम तो कितने समय से इन सब चीजों का यूज कर रहे हैं, पर वो मानेंगे क्या, नहीं। उन्होंने बोला जेनेटिक प्रूफ बताओ, तो हमने बोला देखो इन सब की वाइल्ड वैरायटी, डीएनए वेरिएशन हमारे यहीं मिलता है, तो हमारी बासमती राइस कितनी मिलती है इंडिया में, 27 वेराइटीज मिलती है। तो फिर जाके हमने उनका बोला कि तुमने जो पेटेंट कराया है गलत किया है, ये किसको बिलोंग करता है, हमको बिलोंग करता है, तो वापस दो। सेम तरीके से नीम का, तुलसी का और हल्दी का भी पेटेंट हमने, उन्होंने कराया था, पर हमने वापस ले लिया। अब तो उन्होंने बेसिकली क्या किया, हमारे नॉलेज की क्या कर ली, चोरी कर ली, तो इसी को क्या बोलेंगे, बायोपायरेसी। तो biopiracy is a term used to refer to use of bio resources. अब ये तो जो राइस हुआ, नीम हुआ, हल्दी हुआ, तुलसी हुआ, ये सब क्या है, बायो रिसोर्सेज ही तो है। बाय मल्टीनेशनल कंपनी हुई थी, मल्टीनेशनल कंपनी कौन से देशों की, डेवलप्ड देशों की, and other organisation without proper authorization from the countries and people concern without compulsory payment. हमसे पूछा भी नहीं, उन्होंने बोला आज से हल्दी, नीम, तुलसी, बासमती हमारा हुआ। ऐसे कैसे हमारा हुआ भैया, इतने जन्मों से हम यूज कर रहे हैं, हमारे पास उसका डीएनए का वेरिएशन है, वाइल्ड वेराइटी है, तो तुमने क्या किया, बायोपायरेसी की, चोरी कर ली, और हमने और पेटेंट भी करा लिया उसके ऊपर कि हमारा है। फिर हमने केस किया कि नहीं हो सकता क्योंकि वाइल्ड वेराइटी, डीएनए में वेरिएशन हमारे इंडिया में मिलता है, तो ये चीज उल्टी हमको दो, हम पेटेंट करवाएँगे सारी चीजें, ठीक। तो देखो यहाँ पे इस टॉपिक के साथ हुआ तुम्हारा ये चैप्टर खत्म, तो वन शॉट हुआ कंप्लीट। अब जो भी तुमको तुम्हारे कुछ चैप्टर्स, लेक्चर्स मिस हो गए होंगे, वापस रिवाइज करने हैं, तो क्या करोगे, गूगल खोलोगे, उस पर क्या टाइप करोगे, W W W dot magnet Brains dot com जैसे ही खोलोगे होम पेज आएगा। होम पेज आने के साथ जो भी तुम क्लास लेना चाहो क्लास को क्या करोगे, सिलेक्ट करोगे। उसके बाद अपने अपने सब टॉपिक्स देखोगे, सब्जेक्ट वाइज देखोगे, क्लिक करोगे तो वो उस एजुकेटर का वीडियोस मिल जाएंगे। बस फिर क्या करना है, सुनना है, पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं। और क्या करना है, हमारा चैनल हिंदी में भी है तो लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। यहाँ पे होता है तुम्हारा वन शॉट इस चैप्टर का कंप्लीट। और वापस मैं टाटा बाय बाय नहीं बोलूंगी क्योंकि एक और वन शॉट लेके आऊंगी मैं बहुत जल्द। तब तक स्टडी हार्ड।